Sonam Kapoor काफ़ी परेशान हैं, दुखी हैं, बहुत बुरा लग रहा है उनको। आप सोचेंगे क्यों? क्या दीपिका पादुकोण का नाम आने से, श्रद्धा कपूर का नाम आने से, सुशांत रिया के मैटर पर, बॉलीवुड के ड्रग चैट्स आउट होने पर, क्या कारण है सोनम क्यों परेशान है? मैं आपको बताती हूँ। सोनम ने एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में अपनी परेशानी का कारण बताया कि आखिर वो क्यों परेशान, बेहद दुखी हैं वो। तो Sonam Kapoor कहती हैं कि सुशांत सिंह राजपूत की मौत की बात से जिस तरह से नेपोटिज्म की चर्चा शुरू हुई और उसके बाद सोशल मीडिया और तमाम जगहों पे बॉयकॉट कल्चर जो है वो बढ़ा, जिसे स्टार किड्स को सोशल मीडिया पर बहुत बैश किया गया और Sonam Kapoor को बहुत सारे हेट कमेंट्स आए। हेट कमेंट्स आने की वजह से उन्होंने कहा मेरे ती-, पिछले तीन चार महीने बेहद तनाव भरे रहे, सोशल मीडिया पे बहुत कुछ हो रहा है, बहुत नफरत फैलाई जा रही है और कई मुद्दों पर सिर्फ बातें ही की जा रही हैं। इन सब के चलते मैं पिछले कई महीनों से काफ़ी दुखी हूँ और नेगेटिव स्पेस में हूँ। हालांकि अब थोड़ा बेहतर महसूस करने की कोशिश कर रही हूँ। गौरतलब है कि सुशांत की मौत के एक हफ्ते बाद सोनम ने कुछ स्क्रीनशॉट शेयर किए थे। इन स्क्रीनशॉट में टोल्स, ट्रोल्स के मैसेजेस को देखा जा सकता था। उन्होंने जो, अ, मैसेजेस लोगों ने उनको भेजे थे, कमेंट्स, उनको उन्होंने स्क्रीनशॉट लेके शेयर किया था। किसी में लिखा था कि हम प्रार्थना करेंगे कि तुम और तुम्हारे बच्चे जल्द ही इस दुनिया को अलविदा कह दें। सोनम ने कहा कि हाँ, मैं सोशल मीडिया पर अपने कमेंट सेक्शन और अपने माता-पिता के कमेंट सेक्शन को बंद किया हुआ है क्योंकि ये चीज़ें डिस्टर्ब करती हैं। उम्र के इस पड़ाव पर उन्हें इन सब चीज़ों को नहीं देखना चाहिए, इसलिए मैं घब-, ट्रोल से घबरा नहीं रही हूँ, बल्कि अपने पेरेंट्स की मेंटल हेल्थ का ख्याल रख रही हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि <coughs> सॉरी, एक कॉमन सेंस है कि मैं सोशल मीडिया पर चल रही हेट को बढ़ावा ना दूं, इसलिए मैं ये कर रही हूँ। उन्होंने कहा आलिया भट्ट, सोनम, अ, सोनी राजदान सभी ने अपने, अ, कमेंट सेक्शन को लिमिट किया हुआ। लिमिट करना यानी जिनको आप फॉलो करते हैं, जो आपकी फ्रेंड लिस्ट में हैं, वही आपके पोस्ट पर कमेंट कर सकते हैं। तो ये सब मिला करके कहीं ना कहीं, अ, Sonam Kapoor ने अपने दुख का सबब बता दिया। वरना ये लग रहा था कहीं ऐसा तो नहीं कि दीपिका पादुकोण, दीपिका पादुकोण के लिए Sonam Kapoor क्या सोचती हैं। कॉफ़ी विद करण याद आया आपको, जब दोनों ने मिलकर के रणबीर कपूर की बैंड बजाई थी। Anyways, on the, on that note, Sonam Kapoor किसी और के लिए नहीं बल्कि अपने लिए दुखी हैं कि उनको इतने नेगेटिव स्पेस में रहना पड़ा। क्या कहेंगे आप, ज़रूर बताइए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त सरिता।